नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूं अपने YouTube channel coin hub India में। दोस्तों, जैसे आज आपने थंबनेल देखा होगा, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं एक एक पैसे के सिक्के से लेके दस रुपये के सिक्के तक। जो भी आम चलन में सिक्के आए थे, जो लोगों के हाथ में हैं, अभी भी लोगों की जेब में होंगे, ऐसे ही रेयर जो इसमें वैरायटी है इन कॉइन में, एक पैसे के सिक्के से दस रुपये तक, तो इस वीडियो में आपको पूरी संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों, बस मैं आपसे यही बोलना चाहूँगा कि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी ज़रूर होने वाली है, मगर वीडियो के एंड तक बने रहना, क्योंकि ये आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी ये वीडियो। ये एक ही वीडियो आपको दस यूट्यूबर की वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है। अब एक ही वीडियो मैंने आपके लिए बना दी है, बस पेन और कागज़ लेके बैठ जाओ और लिखना शुरू कर दो जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। और दोस्तों, इसमें सबसे ध्यान आप ज़रूर देना, मैं मिंट के बारे में बात करूँगा। मेन होती है मिंट, जिससे आपको पता लगेगा कि आपका सिक्का कौन सा वाला है, कौन सी मिंट का बना हुआ है। जैसे भारत की चार तरस, तरसाल मिंट है, चार जगह से आपके सिक्के आपकी जेब में आते हैं। पहली है मुंबई, दूसरी है नोएडा, तीसरी है कलकत्ता, चौथी है हैदराबाद। तो इन चारों मिनटों की मैं आपको एक इनका जैसे एक निशान होता है, तो मैं आपको बताऊंगा आपके कॉइन के नीचे कौन सा निशान है। तो आप उसमें देख के अपना पता करिए कि आपके सिक्के की कितनी वैल्यू चल रही है। तो जैसे मुंबई का डायमंड मिंट है मार्क है, और नोएडा का डॉट मार्क है, हैदराबाद का स्टार मार्क है। हैदराबाद का स्टार मार्क बता दिया मैंने। आप कैलकाटा में कोई मार्क नहीं होता, तो ध्यान रखिए। जैसे मैं आपको एक, एक बताता हूँ, उन्नीस सौ इक्यानवे नीचे डॉट है तो नोएडा, नीचे डायमंड है तो आपका मुंबई, और नीचे स्टार है तो हैदराबाद, और कोई मार्क नहीं है तो वो कैलकाटा है। ठीक है दोस्तों, आपको नहीं समझ में आया आप प्लीज़ इसको रिवाइंड करके सही से आप समझ लीजिएगा। और उसके बाद अब मैं वीडियो स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को पता है मेरी वीडियो लंबी होएगी, इसलिए आप पेन और कागज़ लेके बैठिए, जो आप ठीक से देख लीजिए आपके पास कौन सा कॉइन है। उसके बाद आप मेरे को पिक शेयर करना, मैं उसकी वैल्यू भी बता दूंगा और मैं ख़रीद भी लूँगा इनको। ठीक है दोस्तों, एक और मैं बात आपको कहना चाहता हूँ दोस्तों, ये रिपब्लिक इंडिया के मैं अट्ठाईस कॉइन के बारे में बात करने वाला हूँ, जो आप लोगों की सबकी इस टाइम भी जेब में होंगे। अट्ठाईस कॉइन है दोस्तों, ठीक है। एक पैसे से लेके दस रुपये तक के सारे कॉइन बताऊंगा, जिनकी बहुत ज़्यादा वैल्यू है, कम से कम साठ सत्तर अस्सी हज़ार तक की वैल्यू है इन सिक्कों की। तो आप ठीक से चेक करिएगा, आपकी एक ही वीडियो में संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ मैं। चलो दोस्तों, अब वीडियो स्टार्ट करते हैं अपनी।
देखिए दोस्तों, जो आप ये सिक्का देख पा रहे हैं ये एक नया पैसा है, ठीक है। 1957 का ब्राउन्स है इसका मेटल और इसकी वैल्यू है 200 से 500 रुपये, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तावन का कैलकाटा मिंट और स्टार मिंट दोनों में जारी हुए थे, दोनों की सेम वैल्यू है 200 से 500 के बीच में। यूएनसी कंडीशन है तो 500 से भी ऊपर चली जाएगी। अगला सिक्का भी बता रहा हूँ आपको। देखिए दोस्तों, ये अगला सिक्का है, ये भी एक पैसे का ही है। ये 1969 का कॉइन है, एल्युमिनियम में था ये सिक्का। इसके की कैलकाटा और बॉम्बे मिंट मार्क होता है, नीचे डायमंड मिंट मार्क आपको दिख रहा होगा। इसके भी 200 से 500 रुपये हैं। अब अपना नेक्स्ट कॉइन है, ये देखिए दोस्तों, ये कईयों के पास बहुत ज़्यादा भारी तादाद में सिक्के पड़े हुए हैं दो पैसे के। ये 1969 का डायमंड मिंट मार्क हज़ार रुपये, कैलकाटा मिंट मार्क पाँच सौ रुपये, नाइनटी सेवेंटी फाइव का और नाइनटी सेवेंटी नाइन का दो पैसे का कॉइन। वज़न की बात करें तो एक ग्राम का है, हैदरा मिंट मार्क उसकी पाँच सौ रुपये, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं तीन पैसे के सिक्के के बारे में। ये देखिए दोस्तों, ये तीन पैसे का सिक्का है, 1969 का आपके पास ये कॉइन है। कॉपर निकल है इसका मेटल। इसकी कैलकाटा मिंट मार्क में इसकी वैल्यू चल रही है तीन सौ रुपये, हैदरा मिंट मार्क में वैल्यू चल रही है पाँच सौ रुपये, ठीक है दोस्तों। अब हम बात करते हैं पाँच पाँच पैसे के सिक्के के बारे में, दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों, पाँच पैसे का सिक्का है, रुपए का बीसवां भाग लिखा होगा उस सिक्के पे। नाइनटीन सिक्सटी फाइव का, चार ग्राम का वजन इसका, मेटल इसका है कॉपर निकल। ये आपका स्टार मिंट मार्क में है तो पंद्रह सौ रुपये। नाइनटीन सिक्सटी सिक्स का आपके पास बॉम्बे मिंट मार्क में है तो सात सौ रुपये। नाइनटीन सिक्स सिक्सटी सिक्स का ही आपके पास कैलकाटा मिंट मार्क में है पाँच सौ रुपये। और नाइनटीन सिक्सटी नाइन का आपके पास यही सिक्का है तो उसकी वैल्यू चल रही है आठ सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, आपको कहीं भागने की ज़रूरत नहीं है, मेरे को आप कमेंट करिए, मेरे पास सिक्का है, मैं आपको खुद नंबर दूंगा, मैं ख़रीद लूँगा। ठीक है दोस्तों, पाँच पैसे का ये वाला सिक्का हो गया। अब एक और तरीके में आया था पाँच पैसे का सिक्का, वो दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ये एल्युमिनियम में है, डेढ़ ग्राम का सिक्का है ये। नाइन्टी मतलब 1980 का है, पाँच पैसे का सिक्का, एल्युमिनियम में है, कैलकाटा मिंट मार्क है इसका, और पाँच सौ रुपये इसकी वैल्यू है 1980 का। उन्नीस सौ चौरासी का है, वो एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है, कैलकाटा मिंट में ही तीन हज़ार रुपये उसकी वैल्यू है। और उन्नीस सौ पचासी का जो कॉइन है, कैलकाटा मिंट में ही है वो भी वो भी रेयर कैटेगरी में है, सात सौ रुपये उसकी वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, ये पाँच पैसे के सिक्के तक हम कंप्लीट कर चुके हैं वीडियो। अब मैं आपसे बात करूंगा दस पैसे के सिक्के के बारे में। अगला अगला नेक्स्ट कॉइन दस पैसे का है अपना, देखो। देखिए दोस्तों, ये दस पैसे के चार चार अलग अलग तरीके से आए थे कॉइन दस पैसे के। तो आपके पास ये वाला कॉइन है उन्नीस सौ पैंसठ का, दस पैसे का चार ग्राम का सिक्का है ये, कॉपर निकल है इसका मेटल। अगर आपके पास उन्नीस सौ पैंसठ का स्टार मिंट मार्क वाला है कॉइन तो उसकी वैल्यू है तीन सौ से पाँच सौ के बीच में। और दूसरा मैं दस पैसे का सिक्का दिखा रहा हूँ। अगर आपके पास ये वाला दस पैसे का सिक्का है उन्नीस सौ तिहत्तर का, ये एल्युमिनियम में था दोस्तों ये वाला, दो ग्राम वेट है इसका, हैदराबाद मिंट में है आपके पास, तो पाँच सौ रुपये। उन्नीस सौ चौहत्तर का पाँच सौ रुपये और उन्नीस सौ सतहत्तर का वो भी पाँच सौ रुपये दोस्तों। अब आपको मैं नेक्स्ट दिखा रहा हूँ, इसमें दस पैसे का कौन सा आया था। ये देखिए दोस्तों, अगर आपके पास ये वाला दस पैसे का सिक्का है उन्नीस सौ नब्बे का और उन्नीस सौ तिरानवे का, हैदराबाद मिंट और कैलकाटा मिंट, तो पाँच सौ रुपये और दो सौ रुपये। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों ध्यान रखना, लोग फेक वीडियो बहुत ज़्यादा बनाते हैं, लाखों करोड़ों रुपए इनकी वैल्यू बताते हैं, वो सब फेक है, तो आप उन पर ध्यान ना दीजिएगा। और किसी को फेसबुक वालों पे, ज़्यादातर दोस्तों फेसबुक पे फ्रॉड हो रहा है, तो बहुत लोग बोलते हैं फ़ीस जमा करो, ये करो, अटरम चटरम, उनके बेकामे में ना आओ। किसी को एक रुपया देने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। अगर आपके पास कोई रेयर कॉइन है तो आपके पास खुद बाहर चल के आएगा, नहीं तो मैं अपनी वीडियो में आपको बताता रहता हूँ कहाँ कॉइन एग्जीबिशन कहाँ कहाँ लगने वाली है, आप वहाँ जाइए, वहाँ बेचिए। तो दोस्तों समय समय पर मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ अपने चैनल के थ्रू कि आपको आपकी कॉइन एग्जीबिशन कौन से शहर में लगने वाली है, तो मैं आपको पहली अपडेट दे देता हूँ। तो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को ज़रूर देखिएगा। मैं अभी भी एक कॉइन एग्जीबिशन लगने वाली है, मैं अपडेट दूंगा आपको कहाँ पे है। देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है अपना दस पैसे का। इसकी वज़न की बात करें तो दो ग्राम, इसकी मेटल की बात करें तो ये स्टील का है, स्टील में था ये कॉइन। उन्नीस सौ नब्बे का आपके पास ये दस पैसे वाला सिक्का है, तो वो एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है दोस्तों आपके पास। उसकी वैल्यू चल रही है आठ सौ रुपये। हाँ जी दोस्तों, दस पैसे के सिक्के की वैल्यू चल रही है आठ सौ रुपये इस टाइम। आपके पास ये वाला सिक्का है उन्नीस सौ नब्बे का तो मुझे भेज दीजिए, मैं ले लूँगा आपसे। और उन्नीस सौ सत्तानवे का है जिसकी वैल्यू चल रही है तीन सौ रुपये। उन्नीस सौ अट्ठानवे का है कैलकाटा मिंट मार्क का, वो तीन सौ रुपये। हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ सत्तानवे का जो कॉइन है वो बॉम्बे मिंट मार्क में है, ध्यान रखना, तीन सौ रुपये उसकी वैल्यू है। अगले कॉइन की बात करें तो हम बीस पैसे का आने वाला है, मैं दिखा रहा हूँ आपको, देखिए कौन सा कॉइन है वो। ये देखिए दोस्तों, ये बीस पैसे का सिक्का है। अगर आपके पास नाइनटीन सिक्सटी एट का बीस पैसे का ये कॉइन है कैलकाटा मिंट मार्क में, तो ये हंड्रेड रुपीज़ का है। इसके मेटल की बात करें तो दोस्तों मेटल इसका है निकल ब्रास और इसका जो वेट है वो है चार ग्राम। ठीक है दोस्तों, अब इसी में नाइनटीन सिक्सटी नाइन में एक कॉइन आया था जिसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम दो सौ रुपये, वो भी कैलकाटा मिंट मार्क है। ठीक है दोस्तों, अब इसमें बीस पैसे का एक और कॉइन आया था, मैं आपको उसकी वैल्यू बता रहा हूँ। नाइनटीन नाइन्टी सेवन का आया था, जो एल्युमिनियम में है, आपको शो कर रहा हूँ अभी मैं इसकी पिक्स, देखिए आप। देखिए दोस्तों, ये वाला बीस पैसे की मैं बात कर रहा हूँ आपके से। आपके पास है ऐसे सिक्के, मुझे पता है, लोग मुझे बहुत सारी वीडियो में इसके देते रहते हैं सिक्के, ये पिक शेयर करते रहते हैं व्हाट्सएप पे, आपके पास बहुत है ये वाले सिक्के। तो मैं ख़ास तौर से दोस्तों आप ही के लिए ऐसे नॉर्मल सिक्कों पे वीडियो बना रहा हूँ, नहीं तो दोस्तों आपको पता है मैं मुग़ल सिक्कों पे ज़्यादा बनाता हूँ, जो ज़्यादा रेयर और वैल्यूबल सिक्के हैं। तो इसमें भी जो वैल्यूबल हैं वो सारे सिक्कों पे मैं वीडियो ले आया हूँ अब आपके लिए। तो देखिए ये दोस्तों इसकी वैल्यू चल रही है इस टाइम आठ सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, एल्युमिनियम का कॉइन है ये, बीस पैसे का, नाइनटीन नाइन्टी सेवन का। इसका मिंट मार्क है हैदरा मिंट मार्क। दोस्तों ये नीचे है ना, उन्नीस सौ पचासी के नीचे आपको स्टार मिंट मार्क होगा, वो हैदरा मिंट मार्क होता है। तो ठीक है दोस्तों, मैंने आपकी इसको इसकी वैल्यू बता दी है आपको। तो नेक्स्ट कॉइन की बात करें तो हम पच्चीस पैसे का सिक्का है दोस्तों। अब देखिए इसमें, ये देखिए दोस्तों, ये पहला सिक्का दिखा रहा हूँ आपको मैं, पच्चीस पैसे का, रुपए का चौथा भाग लिखा हुआ है इस पर। ये नाइनटीन सिक्सटी सेवन का आपके पास ये कॉइन है, जिसका मेटल की बात करें तो निकल मेटल है, वेट है ढाई ग्राम का। ये आपके पास बॉम्बे मिंट मार्क में है, तो उसकी वैल्यू है पाँच सौ रुपये। और दोस्तों इसमें नाइनटीन सिक्सटी एट का भी एक कॉइन है, सेम निकल में ही है, कैलकाटा मिंट मार्क में, उसकी बात करें तो तीन सौ रुपये। तो दोस्तों मैं आपको बताने चाह रहा हूँ, अब इसमें पच्चीस पैसे में ही एक्सट्रीमली रेयर कॉइन आने वाले हैं, तो आप ध्यान से वीडियो देखिएगा। अब मैं बहुत ज़्यादा महंगे सिक्के बताने वाला हूँ, पच्चीस पैसे में ही है वो सिक्के।
ये देखिए दोस्तों, ये एक पच्चीस पैसे का अलग तरीके का सिक्का है। तो दोस्तों इसकी मेटल की बात करें तो कॉपर निकल है, इसकी वेट की बात करें तो ढाई ग्राम का मान लो, समथिंग समथिंग ढाई ग्राम का ही है। आपके पास ये कॉइन 1980 का बॉम्बे मिंट मार्क का है। तो दोस्तों इसके आपको पूरे मिल सकते हैं पचास हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, आपके पास ये कॉइन है 1980 का डायमंड मिंट मार्क, फिर से बता रहा हूँ, तो उसके पचास हज़ार रुपये मिल जाएंगे आपको आसानी से, मैं खुद दे दूँगा। और उन्नीस सौ बयासी का इसमें एक सिक्का है, उसकी दो सौ रुपये है, डायमंड मिंट मार्क ही है उसमें। और कैलकाटा मिंट मार्क भी आया है, वो भी रेयर है, वो भी दो सौ रुपये है। और दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी का इसमें आया है हैदरा मिंट मार्क, वो पंद्रह सौ रुपये हैं। उन्नीस सौ पिचासी का ही डायमंड मिंट मार्क है, वो पाँच सौ रुपये हैं। और दोस्तों एक और पच्चीस पैसे का इसमें नाइनटीन एट्टी नाइन का कॉइन है, ये भी एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है दोस्तों। हैदरा मिंट मार्क, हैदराबाद का मिंट मार्क होगा, स्टार मिंट मार्क, उसकी वैल्यू चल रही है पच्चीस सौ रुपये। ये भी दोस्तों कम नहीं है, ये भी ठीक ही है। देखो पच्चीस पैसे के हिसाब से पच्चीस सौ रुपये मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, पच्चीस पैसे के यहाँ तक आ गए हम। अब पच्चीस पैसे के अगले और कॉइन बता रहा हूँ मैं आपको। देखिए दोस्तों, इस पर सबसे ज़्यादा फेक वीडियो बनती है, गैंडे वाली गैंडे वाली गैंडे वाली बोलते रहते हैं, इसके तीन करोड़ मिलेंगे, दो करोड़ मिलेंगे। ये सब के सब फेसबुक पे सब पागलपंती, सब दोस्तों आप पागल बनाते हैं लोगों को, फ्रॉड करते हैं लोगों के साथ। अब मैं आपको इसकी असली वैल्यू बताने वाला हूँ, इसकी कितनी वैल्यू है। ठीक है दोस्तों, सही से आप सुनिएगा और लिख लीजिए, आपके पास है तो। तो ये आपको मैं शुरू कर रहा हूँ। उन्नीस सौ तिरानवे का आपके पास ये कॉइन है हैदराबाद मिंट मार्क में, हैदराबाद मिंट मार्क होगा। दोस्तों इसकी मेटल की बात करें तो स्टील है, वेट की बात करें तो टू पॉइंट एट ग्राम है। ठीक है, आपके पास ये हैदराबाद मिंट मार्क में है तो इसकी वैल्यू चल रही है बाईस सौ रुपये। हाँ जी दोस्तों, इसकी वैल्यू बाईस सौ रुपये चल रही है इस टाइम। उन्नीस सौ तिरानवे का हैदरा मिंट मार्क, हैदराबाद का मिंट मार्क होगा स्टार मिंट। और इसमें कैलकाटा मिंट मार्क में है दो सौ रुपये नाइनटीन नाइन्टी थ्री में ही, और नाइनटीन नाइन्टी थ्री में ही इसका बॉम्बे मिंट मार्क है, उसकी दो सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, नाइनटीन नाइन्टी थ्री के ही तीनों कॉइन बताए मैंने आपको। हैदराबाद में है, स्टार मिंट मार्क है आपके इस कॉइन में, तो वो बाईस सौ रुपये हैं दोस्तों। नेक्स्ट कॉइन देखिए अब कौन सा आ रहा है। देखिए दोस्तों, जो मैं अब आपको दिखा रहा हूँ ये पचास पैसे का सिक्का है, रुपए का आधा भाग, नया पैसा है पचास पैसे का। अगर आपके पास ये कॉइन है नाइनटीन फिफ्टी सेवन का, ठीक से सुन लो दोस्तों, नाइनटीन फिफ्टी सेवन, ये बॉम्बे मिंट मार्क में आपके पास होना चाहिए, जिसकी वैल्यू चल रही है साठ हज़ार रुपये। हाँ जी दोस्तों, एक कॉइन की वैल्यू साठ हज़ार रुपये चल रही है, nineteen fifty seven mint mark, Bombay mint mark मतलब डायमंड मिंट मार्क होना चाहिए। और इसी में आपका नाइनटीन फिफ्टी नाइन का कॉइन है, जो बॉम्बे मिंट मार्क का ही है, मतलब नीचे डायमंड मिंट मार्क होना चाहिए, उसकी वैल्यू चल रही है पचास हज़ार रुपये। और ऊपर वाले की जो मैंने बताई है उसकी चल रही है साठ हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, ये एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है दोनों। और दोस्तों लोगों को ऐसे कॉइन सड़क पे मिल जाते हैं तो प्लीज़ उसको उठाइए, चेक करिए, कोई वैल्यू वाला किस्मत में आपके निकल गया तो फिर मज़ा ही आ जाएगा ना दोस्तों। एक बार मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे साथ ऐसे ही हुआ था, मेरे को इनमें से एक कॉइन मिला था, हॉस्पिटल में मैं गया था तो बेंच के नीचे मिला था दोस्तों मुझे। मैं आपको ऐसे शेयर कर रहा हूँ कि ऐसे कॉइन उठा लीजिए, उसको चेक करिए। ऐसे मैं वीडियो डालता हूँ, प्लीज़ आप वीडियो से मैच करिए कि आपके पास ऐसा कोई सिक्का तो नहीं है। अगर दोस्तों मिल जाए तो बढ़िया है आपके लिए, तो आपको कहीं बेचने की जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद ख़रीद लूँगा ये वाले सिक्के। तो दोस्तों नेक्स्ट दूसरा कॉइन भी पचास पैसे का ही है, दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों, ये पचास पैसे का है दूसरा कॉइन। अगर आपके पास ये वाला कॉइन है नाइनटीन सेवेंटी एट का, पाँच ग्राम का कॉइन है ये, कॉपर निकल में आया था। इसका भी mint mark diamond mint mark है मुंबई का। तो ये कॉइन आपके पास है तो ये इसकी वैल्यू है इस टाइम दो हज़ार रुपये। और उन्नीस सौ अस्सी का ये कॉइन कैलकाटा मिंट मार्क में है तो पाँच सौ रुपये। और नाइनटीन एट्टी थ्री का कॉइन है आपके पास पचास पैसे का, तो उसकी वैल्यू भी चल रही है कैलकाटा मिंट मार्क में पाँच सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, अब पचास पैसे का ही एक और अलग तरीके का कॉइन आया था अपने भारत में, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों, इसमें भी एक एक्सट्रीमली रेयर कॉइन है, मैं आपको बता रहा हूँ कौन सा रेयर कॉइन है वो। अब देखिए नाइनटीन एट्टी नाइन का इसमें पचास पैसे का सिक्का जो हैदराबाद मिंट में मिंट मार्क में होगा, स्टार मिंट मार्क में, उसकी वैल्यू चल रही है दो हज़ार रुपये। और नाइनटीन एट्टी एट का जो इसमें नोएडा मिंट मार्क में होगा उसकी वैल्यू चल रही है दस हज़ार रुपये। और नाइनटीन एट्टी सिक्स का जिसका मिंट मार्क है बॉम्बे मिंट मार्क, मतलब डायमंड मिंट मार्क, उसकी वैल्यू चल रही है नौ हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, ये तीनों के तीनों बहुत ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं आपको। तो देखिए आपके पास ऐसा सिक्का कोई है तो मेरे को आप कमेंट में बताइए, मेरे पास है सिक्का तो मैं आपसे बात करूँगा उस बारे में। ये देखिए दोस्तों, ये भारत का चौथा पचास पैसे का जो सिक्का आया था प्रकाश में, तो देखिए ये स्टील है इसका मेटल। वेट की बात करें तो three point eight eight zero gram का है ये।
और इसमें जो वैल्यूबल सिक्के हैं, देखिए बता रहा हूँ, नाइनटीन एट्टी एट का है कैलकाटा मिंट मार्क में तीन सौ रुपये, नाइनटीन नाइन्टी टू का जो कैलकाटा मिंट मार्क में है तीन सौ रुपये, और नाइनटीन नाइन्टी थ्री का जो कॉइन है डायमंड मिंट मार्क में है ग्यारह सौ रुपये, nineteen ninety three Noida mint mark मतलब डॉट मिंट मार्क होगा पाँच सौ रुपये, नाइनटीन नाइन्टी थ्री का ही जो हैदरा मिंट मार्क है बारह सौ रुपये, nineteen ninety seven Calcutta mint mark तीन सौ रुपये और nineteen ninety seven Hyderabad mint mark चार सौ रुपये। तो देखिए दोस्तों, ऐसे कोई भी आपको वैल्यू नहीं बताएगा मेरे अलावा चैनल पे इतनी जल्दी। तो प्लीज़ दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हो तो यार इतनी मेहनत से दिमाग खपा के आपके लिए वीडियो तैयार कर रहा हूँ मैं, तो प्लीज़ एक चैनल पर सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाना दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ यार लाइक कर देना। बहुत आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करके मेहनत करके वीडियो बना रहा हूँ मैं ये आपके लिए। दोस्तों आपके एक लाइक से एक सब्सक्राइब से मेरी हिम्मत और बढ़ेगी, मैं आपके लिए और ज़्यादा बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाने वाला हूँ। आगे मैंने बहुत कुछ सोचा हुआ है, कॉम्बिनेटिव कॉइन पे भी बनाऊंगा, जिस पे एक चित्र बना होता है कॉइन के पीछे, एक पोर्टल बना होता है किसी का भी, राजीव गांधी का, महात्मा गांधी का, किसी का भी, तो उसके उसके ऊपर भी मैं ज़रूर जल्दी से जल्दी वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए। आप भाई लोगों का साथ चाहिए बस। चलो दोस्तों आगे वीडियो में बढ़ते हैं, आगे मैं आपको बता रहा हूँ। अब हमने दोस्तों एक पैसे से पचास पैसे तक की वीडियो कंप्लीट कर ली है। जो कॉइन वैल्यू वाले थे वो सब आपको मैंने बता दिए हैं। तो दोस्तों अब एक रुपये से दस रुपये के बीच के हम कॉइन कंप्लीट कर रहा हूँ मैं आपके लिए। तो देखिए किसकी कितनी वैल्यू इस टाइम है और जो वैल्यूबल कॉइन है या नहीं है सब पता लग जाएगा इसी वीडियो में आपको। तो देखिए उन्नीस सौ बासठ का आपके पास ये वाला कॉइन है निकल में, तो उसकी वैल्यू चल रही है तीन सौ से पाँच सौ के बीच में, यूएनसी कंडीशन में है तो पाँच सौ। और उन्नीस सौ सत्तर का आपके पास डायमंड मिंट मार्क का ये एक रुपये का सिक्का है, नीचे डायमंड मिंट मार्क होगा, तो उसके सात हज़ार रुपये आपको आसानी से मिल जाएंगे दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं आएगी बेचने के लिए। कहीं पे भी एग्जीबिशन लगेगी मैं वीडियो के माध्यम से बता दूंगा आपको, आप जाइएगा एग्जीबिशन में हाथों हाथ बिक जाएगा। और दोस्तों अब एक रुपये के एक अलग तरीके के और सिक्के आए थे, मैं वो भी दिखा रहा हूँ आपको। देखिए दोस्तों इस तरह के एक रुपये के सिक्के आए थे प्रकाश में, जो आपके पास उन्नीस सौ बयासी का कॉइन है, छः ग्राम का कॉपर निकल में, जिसका mint mark diamond mint mark है, उसकी वैल्यू चल रही है पचपन हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों। और उन्नीस सौ अट्ठासी का है नोएडा मिंट मार्क का आपके पास, तो उसकी वैल्यू चल रही है ग्यारह सौ रुपये। और दोस्तों एक्सट्रीमली जो रेयर है उन्नीस सौ इक्यानवे का नोएडा मिंट मार्क का, उसकी वैल्यू चल रही है साठ हज़ार से एक लाख रुपए के बीच में दोस्तों।
ठीक है दोस्तों, वो जैसे भी हर कलेक्टर को वो कॉइन चाहिए। अभी मैं आपको बता रहा हूँ, ऐसे जल्दबाजी में बेचना भी नहीं। हर कलेक्टर को उन्नीस सौ इक्यानवे का कॉइन चाहिए नोएडा मिंट मार्क का। आप उसके दो लाख भी मांगोगे ना, तब भी डेढ़ में डील फाइनल हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा पूरा। ये देखिए दोस्तों, ये नेक्स्ट कॉइन है अपना, जो 2004 में आए थे, क्रॉस वाले, क्रॉस सिग्नल सिंबल वाले सिक्के थे। इनके मेटल की बात करें तो स्टील मेटल है, और वेट की बात करें तो पाँच ग्राम का सिक्का है दोस्तों ये एक रुपये का। और जो इसमें रेयर है वो 2004 का सिक्का है, बॉम्बे मिंट मार्क का, जिसकी वैल्यू चल रही है 700 से 1000 रुपये के बीच में। और जो इसमें एक और दूसरा सिक्का आता है वो है 2006 का, जिसकी मिंट की बात करें तो नोएडा मिंट मार्क होना चाहिए, जिसकी वैल्यू चल रही है 100 से 300 के बीच में। ठीक है दोस्तों, इसकी लगातार वैल्यू बढ़ी जा रही है, आप प्लीज़ अपने पास ही रखिए। आगे दो साल में ये पंद्रह सौ दो हज़ार का भी होगा ये सिक्का अभी। ठीक है दोस्तों, अब दो रुपये के सिक्के की बात करते हैं जो प्रकाश में अपने भारत में आए थे। ये देखिए उन्नीस सौ बयासी का सिक्का है ये, आठ ग्राम का, जिसकी मेटल की बात करें तो कॉपर निकल है, और जिसमें वैल्यूबल सिक्का आता है उन्नीस सौ बयासी का अपना मुंबई मिंट मार्क का हंड्रेड रुपीज़ है, और उन्नीस सौ बयासी का ही कैलकाटा मिंट मार्क का आता है डेढ़ सौ रुपये, उन्नीस सौ नब्बे का आता है कैलकाटा मिंट मार्क में सौ रुपये। और दोस्तों जो उन्नीस सौ नब्बे में ही एक और आता है हैदराबाद मिंट मार्क में, हैदराबाद मिंट मार्क होगा, नीचे स्टार मिंट मार्क उन्नीस सौ नब्बे के, जिसकी वैल्यू है तीन सौ से पाँच सौ के बीच में। ठीक है दोस्तों, अब दो रुपये का एक और अलग तरीके का कॉइन आया था, दिखा रहा हूँ मैं आपको उसकी वैल्यू क्या है। ये देखिए दोस्तों, ये आजकल भी हमारे हाथ में सिक्के आते हैं और पता भी नहीं लगता, निकल भी जाते हैं। तो इसमें जो वैल्यूबल सिक्का है आपको बता रहा हूँ मैं, रेयर में आता है ये 2004 का, दो रुपये का, 2004 का कैलकाटा मिंट मार्क का। इसमें कोई नीचे मिंट मार्क नहीं होगा सन के। उसकी वैल्यू चल रही है हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में इस टाइम। ठीक है दोस्तों, अब अगली बार आप कोई भी कॉइन लेंगे तो चेक करके लेंगे, आपके पास कोई वैल्यूबल सिक्का आता है हाथ से निकल भी जाता है दोस्तों, पता नहीं लगता। ठीक है, अब मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें पाँच रुपये के सिक्के शुरू कर रहा हूँ, देखिए आप। ये देखिए दोस्तों, ये पाँच रुपये का सिक्का आया था अपना प्रकाश में, अब ये वाले बंद हो गए हैं सिक्के, धीरे धीरे जा रहे हैं, ख़त्म ही हो रहे हैं सिक्के। जो इसमें 2004 का सिक्का आया था अपना कॉपर निकल में, कैलकाटा मिंट मार्क में, उसकी वैल्यू चल रही है 300 से 500 के बीच में। वो 2004 में ही एक सिक्का आया था इसमें हैदराबाद मिंट मार्क, मतलब नीचे जैसे 1999 लिखा हुआ है, नीचे स्टार मिंट मार्क होगा, तो उसकी वैल्यू चल रही है पंद्रह सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, आप प्लीज़ कॉइन चेक करके दीजिएगा जिसको भी दोगे, बहुत ज़्यादा रेयर में आ रहे हैं ये सिक्के अब। पाँच रुपये का 2004 का Hyderabad mint mark, Hyderabad mint mark.
उसकी है पंद्रह सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, अब दो हज़ार सात का कॉइन मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसकी वैल्यू चल रही है। अब बताता हूँ मैं आपको कौन सा कॉइन है वो। ये देखिए दोस्तों, ये है पाँच रुपये का दूसरा कॉइन जो सबसे ज़्यादा वैल्यू वाला है। दो हज़ार सात का स्टील में कॉइन आए थे ये। कैलकाटा मिंट मार्क होगा इसमें, मतलब कोई मिंट मार्क नहीं है। जैसे जैसे ये दोस्तों ये सामने दिख रहा है ना, ऐसी ही कॉइन होगा बिल्कुल। उसकी वैल्यू चल रही है दो हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, प्लीज़ चैनल को यार सब्सक्राइब ज़रूर करके जाना, मेरा हौसला बढ़ाओ आप लोग। मैं आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बहुत मेहनत से बनाता हूँ दोस्तों। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें दस रुपये के सिक्के जो ज़्यादा वैल्यू वाले हैं। ये देखिए दोस्तों, ये सिक्के आए थे अपने दस रुपये के दो हज़ार पाँच में, दो हज़ार सात तक आए थे। ठीक है दोस्तों, इसमें जो दो हज़ार पाँच का कॉइन है अपना नोएडा मिंट मार्क का, उसकी वैल्यू चल रही है तीन सौ से पाँच सौ के बीच में। और जो दो हज़ार सात का कॉइन है उसकी वैल्यू चल रही है पाँच सौ से आठ सौ के बीच में। ठीक है दोस्तों, जो यूएनसी कंडीशन होती है वो बिल्कुल न्यू कंडीशन होती है, एकदम न्यू सिक्का दिखना चाहिए, उसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी आठ सौ रुपये आसानी से, कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों आपको, आसानी से मिल जाएगी आठ सौ रुपये। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो में आपको मैंने सब कुछ बताया है। तो ठीक है दोस्तों, मैंने आपको सारे सिक्के बताए हैं, अट्ठाईस कॉइन बताए हैं जिनकी वैल्यू इस टाइम बहुत ज़्यादा चल रही है। अगर दोस्तों आपके पास ये कॉइन है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके पास ये कॉइन है, मुझे भी तो पता लगे कि मेरे जिनको वीडियो दिखा रहा हूँ उनके पास भी कॉइन है, तो मुझे भी बहुत अच्छा लगेगा कि आपने मेरी वीडियो देखी है। दोस्तों ये अट्ठाईस सिक्के में से जितने भी मैंने अभी जो भी लोग आप देख रहे हो आपके पास ज़रूर ये कॉइन होंगे, तो प्लीज़ इसको आप बेचने की अभी जल्दबाजी ना करना, आप इनको रखिए। मैं तो यही बोलूँगा आप रखो थोड़ा और इसकी वैल्यू बढ़ेगी। मैं अपडेट करूँगा अपने चैनल पे, जैसी ही वैल्यू बढ़ेगी मैं अपडेट करता रहूँगा दोस्तों अपने चैनल पे। तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सपोर्ट करो थोड़ा और मेरे चैनल पे बने रहिएगा। मैं अपने चैनल पे न्यू न्यू वीडियो रोज़ डालता रहता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay bye, take care, bye, good night.